तो दोस्तो आज हम लोग बात करेंगे कि सेट शोप का जो लिगल सर्डिपिकेट है उसको हम नए एसूशियोट को कैसे समझाए तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तो पहले हम लोग यह देखते हैं यह रामिलास पासवान जी मानन ये केंद्रिय मंत्री जहां पे लिखा हुआ ह है FDSA, Federation of Direct Selling Association दोस्तो इसको हम लोग ऐसे समझते हैं जैसे GST है Good Service Tax वो ऑफलाइन मार्केटिंग से टेक्स लेने के लिए बनाया गया है बिल्कुल उसी तरिके से FDSA यह ओनलाइन मार्केटिंग से टेक्स लेने के लिए बनाया गया है यहां पे लिखा हुआ है गाओं गा प्रधान बनाने के लिए सिरी राम ब्लास पासवान जी माननिये केंद्रिये मंत्री, Consumer Affairs, Food and Public Distribution को डारेक्ट सेलिंग गाइडलाइन 2016 जारी करने के लिए हार्दिक हार्दिक धनेवाद करती है दोस्तो अब हम लोग यह भी थोड़ा किलियर हो लेते हैं जहां पे देखिए एक तरफ हमारे देश के प्रधान मंतिर है और एक तरफ राम ब्लास पासवान जी यहां पे लिखा हुआ है MLM इसका फूल पॉम होता है multi-label marketing इसको हम लोग हिंदी में ऐसे भी समझ सकते हैं स्वारोजगार दोस्तों मैं बताना चाहूंगा कि MLM इंडिस्ट्री कभी बंद RBI के guideline से चलते हैं बिल्कुल उसी तरिके से हम लोग Bima company को देखते हैं जैसा आप LIC को देख लेजे LIC सरकारी है क्या नहीं है बिल्कुल भी वो सरकारी नहीं है फिर भी उसमें आपका पैसा डूपता है क्या LIC पैसा लेके भागती है क्या नहीं उसके पीछे कारण क्या है तो इसको भी एक संस्था देखरे करते हैं जिसका नाम है IRT है Insurance Regulatory Development and Authority इसी लिए हमारा पैसा वहाँ पे सेव है दोस्तो मैं बताना चाहूंगा बिल्कुल उसी तरिके से MLM Ministry के लिए भी 2016 में एक संस्था बनाए गया जिसका नाम है Ministry of Consumer Affairs Food and Public Institution Government of India और ये जब संस्था बना थी चार लाग कंपनियों में से मात्र 387 को कंपनिय बचा बाकि सारी कंपनिया बंद हो जुके क्यूं कि वो लोग गलग तरीके से काम करती थी वो लोग सरकार को टेक्स नहीं देटर तीर इसलिए वो नज्ны आ है और दोस्तों मैं ये भी बताना चाहूंगा कि इसका परहाई लिखाई स्टार्ट हो चुका है Bnet, Mnet, Bachelor's of Networking, Master's of Networking और इसका परहाई MBA के अंदर भी होता है और दोस्तों मैं बताना चाहूंगा ये ही main certificate है और जिसके पास ये certificate रहेगा वही भारत देश के अंदर काम कर सकते है otherwise company नहीं कर सकती है और ये certificate safe shop के पास भी है दोस्तों मैं बताना चाहूंगा ये safe shop का legal with proof है यानि की GST number और दोस्तों मैं बताना चाहूंगा ये safe shop company की ISO certificate है इसका full form हता है international standard organization और दोस्तों मैं बताना चाहूंगा ये सूधता और बुडवता को देख कर है दिया जाता है और दोस्तों ये safe shop की pain card है और pain card का मतलब होता है टेक्स जना safe shop company भी government को भारी मात्रा में टेक्स देती है और ये हमारे पांच डिरेक्टर्स है जिनका नामे से दाथ चैगल, हरीश, शौंधी, रजत वर्मा, राजुवान, राजपल, अडोड़ा ये पांच लोग मिलके पूरे भारत देश के अंदर करीबन 60 लाख लोगों को safe shop के माधियम से रोजगार दी चुकी तो दोस्तो यही था safe shop का legal certificate और मैं बताना चाहूँगा अगर ये certificate आप अच्छे तरीके से किसी के माधियम सेट कर दिये या फिर उसको बढ़िया तरीके से समझा दिये तो आपका बात को सुनेगा, समझेगा और इस business को join भी करेगा तो दोस्तो मैं ये उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत ही बढ़िया लगा होगा, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को like, comment, share and channel को subscribe जरूर करें और बिल आइकन को भी दबा दे, so thank you झाल